हे एवरीवन, अगर आप झड़ते बालों से या फिर सफ़ेद बालों से या आपके बालों में लगे डैंड्रफ से या फिर स्प्लिट एंड से या फिर रफ़ hair से परेशान हो रहे हैं ना, तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। बिना वीडियो को स्किप किए देखते जाइएगा। और इसको बनाने के लिए मैंने एक बड़े साइज़ के एलोवेरा की लीफ को लेकर इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। हमारे hair और स्किन के लिए एलोवेरा कितना फ़ायदेमंद है ये तो मोस्टली सबको पता ही होगा। और यहाँ पर ये एलोवेरा जो है वो हमारे बालों के जड़ों को मजबूत करता है और अगर आप इच्छी स्कैल्प से परेशान हैं तो वो वाला प्रॉब्लम भी आपको कम हो जाएगा इस पैक से। और उसके बाद एक कप जितने मैंने हेना के लीव्स को ले लिया है। अगर आप सफ़ेद बालों से परेशान हो रहे हैं या फिर आपके स्प्लिट एंड्स हो रहे हैं, अगर आपके बाल ज़्यादा रफ़ हो रहे हैं तो ये हेना के लीव्स बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे। हमारे इस पैक का तीसरा मोस्ट पावरफुल इंग्रेडिएंट है गुड़हल के पत्ते। तो यहाँ पर एक कप जितने गुड़हल के पत्तों को मैंने ले लिया है। आप चाहे तो फूल के साथ भी इसको ले सकते हैं। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। ये आपके डैंड्रफ को कम करने में, साथ ही आपके स्काल्प पर नए बालों को उगाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। और उसके बाद मैंने दो टेबलस्पून जितने मेथी दानों को पूरी रात भर भिगो लिया था और उसका भी इस्तेमाल मैं इस पैक में कर रही हूँ, क्योंकि मेथी दानों में आयरन और प्रोटीन भरपूर होते हैं जो आपके hair ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। और उसके बाद एक बड़े चम्मच जितने दही का भी इस्तेमाल मैं यहाँ पे करने वाली हूँ। अगर आप रूखे सूखे बालों से परेशान हैं तो दही आपके बालों को बढ़िया तरीके से मॉइस्चराइज़ करेगा। अभी लिए हुए सारी चीज़ों को हमें एक मिक्सर जार में डाल देना है। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही लगे बेल को दबा दीजिएगा, जिससे मेरे हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। सारी चीज़ों को मिक्सर जार में डाल देने के बाद अभी हमें इसमें आधे नींबू के रस को भी डाल देना है। नींबू जो है वो आपके डैंड्रफ को ट्रीट करने में और साथ ही आपके फ्रिजी बाल को भी ट्रीट करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। डाली हुई सारी चीज़ों का एक बढ़िया सा पेस्ट मैंने बना लिया है। अभी इसको एक Mixing Bowl में मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ और उसके बाद इस पेस्ट को आप अपने बालों पर लगा लीजिए। इसको आप जड़ों तक सारे स्काल्प और सारे बालों पर इवनली लगाकर ऐसे ही छोड़ दीजिए एक घंटे तक और उसके बाद नॉर्मल पानी के साथ आप इसको वॉश कर सकते हैं। आप इस पैक को महीने में एटलीस्ट दो बार लगाएंगे तो आपको बढ़िया से जल्दी से जल्दी रिजल्ट्स मिल पाएंगे। आप भी इस रेमेडी को ट्राई कीजिएगा और आपको इसका रिजल्ट कैसे मिला वो आपके कमेंट्स के ज़रिए हमसे शेयर कर दीजिए। Thank you for watching.